हेलो गाइस, नमस्कार। मैं आप लोग को Skhealth में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम बात करेंगे अस्थमा के बारे में, दामा के बारे में। अगर आपको दामा है तो दोस्तों आप मेरे वीडियो अंत तक देखिए। इस वीडियो में हम कुछ घरेलू टिप्स बताएंगे जिसका मदद से आप अपने अस्थमा यानी दामा का हमेशा के लिए ख़त्म कर सकते हैं और अपना इम्यूनिटी सिस्टम भी मजबूत कर सकते हैं। दामा क्या है इसके बारे में आइए जानते हैं। सूक्ष्म सूक्ष्म श्वास नलिका में कई रोग उत्पन्न हो जाने के कारण जब किसी व्यक्ति को सांस लेने में परेशानी होने लगती है तब यह स्थिति दामा रोग कहलाती है। इस रोग में व्यक्ति को खांसी की समस्या भी होती रहती है। अब दामा रोग के लक्षण क्या है? दामा रोग के लक्षण, जब दामा रोग से पीड़ित रोगी को दौरा पड़ता है तो उसे सूखी या ऐंठन खांसी होती है। दामा रोग से पीड़ित रोगी को कफ सख्त या बदबूदार निकलता है। पीड़ित रोगी को सांस लेने में बहुत ही अधिक कठिनाई होती है। यह रोग स्त्री या पुरुष दोनों को हो सकता है। रात के समय में लगभग दो बजे के बाद दौरे अधिक पड़ते हैं। सांस लेने में लेते समय अधिक जोर लगाने पर रोगी का चेहरा लाल हो जाता है। ये दामा रोग का लक्षण थे। दोस्तों अब हम इसको उपचार के बारे में जानेंगे। दोस्तों अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि इस चैनल पर हमेशा घरेलू टिप्स दिया जाता है जिसका किसी भी प्रकार का साइड इफेक्ट नहीं होता है। एकदम ये घरेलू और आयुर्वेदिक होता है जिसका आपके शरीर पर किसी भी प्रकार का साइड इफेक्ट नहीं होता है और आपका रोग चंद सेकंड में ही ख़त्म हो जाते हैं और आपके इम्यूनिटी सिस्टम भी मजबूत हो जाता है। टिप्स नंबर वन, अदरक की गर्म चाय में लहसुन की दो पीसी कलियां मिलाकर पीने से भी अस्थमा नियंत्रित रहता है। सवेरे और शाम इस चाय को सेवन करने से मरीज को काफ़ी फ़ायदा होता है। अगर आपको अस्थमा है तो अदरक के चाय में दो पीसी हुई कलियां मिलाकर पीजिए, आपको अस्थमा बहुत ही नियंत्रित हो जाएगा और आपका अस्थमा धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगा। टिप्स नंबर टू, लौंग। चार से पाँच लौंग ले और एक गिलास पानी में पाँच मिनट तक उबालें। इस मिश्रण को छान कर इसमें एक चम्मच शुद्ध शहद मिलाएं और गरम गरम पी ले। यह हर रोज़ दो से तीन बार यह काढ़ा बनाकर पीने से मरीज को निश्चित रूप से लाभ होता है। अगर आपको अस्थमा है तो चार से पाँच लौंग ले और एक गिलास पानी में उसे दस मिनट या पाँच मिनट तक उबाले। उसके बाद उसमें एक चम्मच शहद मिलाकर उसे सुबह और शाम पिए। आपको अस्थमा बहुत ही कंट्रोल होगा और धीरे धीरे आपको अस्थमा ख़त्म हो जाएंगे। दोस्तों अगर मेरा चैनल वीडियो अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि इस पर हमेशा घरेलू और आयुर्वेदिक टिप्स बताया जाता है जिसका किसी भी प्रकार के आपको सेहत पर साइड इफेक्ट नहीं होता है। Thanks for watching.